सोचिए एक दिन लंदन में लोग आराम से चाय की चुस्की ले रहा हूं। तब या चानक पुतिन का फोन आता है। सुनो मैंने परमाडू मिसाइल भेज दी है। बचने की कोशिस मत करना। अब लंदन वाले कंफ्यूजन में है। अगर रूस ने लंदन पर परमाडू हमला किया। तो लंदन का हाल कैसा हो सकता है। जैसे किसी ने पूरे सहर पर एक बेकिंग सोडर डाल दिया हो। हर तरह बस धुआ ही धुआ। बिग बेन की सुईयां रुक जाएंगे और लोग सोचेंगे अरे ये घड़ी ने टाइम पताना क्यों बन कर दिया। साइद परमाडू बलाष्ट टाइम का भी काउंट डाउन रोक देता है। वहां के लोग छाते लेकर घूम रहे होगे जैसे कोई बारिस हो रही हो और सोच रहे होगे अरे ये रेडिसन का पानी है। कोई मुझे आइस्क्रीम देदो साइद अब आकरी बार खावा हो। और पुतिन का हाल ऐसा होगा जैसे उसने कोई बीडियो गेम में बड़ा सा धमाका कर दिया हो। वह अपनी कुर्सी पर बैठा सांती से चाय पीते हुए स्क्रीम पर देख रहा होगा। वह यह तो बड़ा मज़ेदार नजारा है। विचारा लंडन चाय पीने और बारिस का मज़ा लेने की बजाए अब बचने के लिए इधर उधर दोड़ता नजार आएगा। रूस के टीवी चनल ने एक ऐसा ही वीडियो जारी किया। मानो यह कोई मूवी का ट्रेलर हो। आ रहा है इन गर्मियों में एक परमाडू धमाका जो लंडन को करेगा धूमा धूमा। इस चार मेट के वीडियो में धमाके की सुरूबात इतनी जवर्जस्त होती है कि लोग सोचें और यह हालिवूड का इस्पिसल एफेक्ट है यह सच में सब उडने वाला है। वीडियो में दिखाया गया है कि पुतिन का परमाडू धम ऐसे फटेगा जैसे किसी ने दुनिया का सबसे बड़ा पटाखा जलाया हूँ। 750 किलोग्राम का वार हैट मतलब एक ऐसा अधमा का जिसे देखकर लंडन वाले सोचेंगे यार यह तो हमारी फेमस फायरवक्स सो से भी बड़ा है। और डेली बिल की रिपोर्ट में तो जैसे निउस नहीं लॉट्री का नमबर निकाल रहे हूँ। अगर हमला हुआ तो आठ लाग लोग एक जटके में गायब और वीस लाख लोग अपंग कुछ इस प्रकार की निउस होगी। ऐसे बताया जा रहा है जैसे कह रहे हूँ और आप जी सकते हैं बंपर प्राइस जिंदगी भर का रेडियसन। लोग वीडियो देखते हुए अपनी अपनी चाय शोड़कर सोच रहे हूँगे। अब ये बंप कोई मजाख है या बाकई हमें यहीं का यहीं पापिट बना देगा। और टेली ग्राम चैनल पर डाली गए ये डोकुमेंटरी बिल्कुल बैसी लगती है जैसे कोई नई नेट्फ्लिक्स की सीरीज का प्रोमो हो। देखिए पुतिन प्रोडक्सन की तरफ से आ रहा है सबसे बड़ा धमा का। लंदन वाले आप सोच रहोंगे चलो हाई अगली वार पुतिन चाय पर बुलाए तो ना जाना ही सही है। तो यह 4 मिट की डॉक्यूमेंटरी बिल्कुल बैसी ही है जैसा किसी ने दुनिया का सबसे बड़ा बीवी क्यू का टेलर लॉंच किया हूँ। सुरुबात होती है। सूरज इतना गर्म एक आपके गोले से नया सूरज हुआ है। लेकिन यह आपको बिटामिन डी नहीं देगा बलकि सीधा आपको रोष्ट करके टॉस करेगा। अब जड़ा सोचिए एक किलोमेटर के दायरे में चारों तरफ सिर्फ आग ही आग होगी। लोग सोचेंगे अरे यार यार यह तो बर्दिंग मैन फेस्टिबल का ओवर्डोस हो गया। और इस गोले के बीच में जो भी आएगा वो ऐसे खत्म हो जाएगा। जैसे किसी ने टॉस पर जली हुई रोटी डाल दी हो। पांच किलोमेटर के दायरे में सब कुछ खत्म हो। ना इंसान और ना हड्डियां ना इमारतें बसराक और मलवा। जैसे किसी ने लंदन को मिक्श्टर गरंडाग में डाल कर सेख बना दिया। लोग सडकों पर ऐसे घूम रहे होगे। अरे यार यार यह सहर है या कोई टॉपिंग्स वाला पिज्जा जल गया है और तापमान लगबग 100 डिग्री से उपर। मानो लंदन वाले अब संस्क्रीम छोड़कर सीधा ओबन मिट्स पहनने की तयारी कर रहे हो। बाहर जा रहे हो। हाँ बस थोड़ी सी गर्मी है 100 डिग्री ही तो है धाई लाख लोग तुरन भस्म हो जाएगे। जैसे माइक्रोवेब में गलती से ज्यादा टाइम तक खान मानो मौत की स्पीड कोई हाई स्कूर गेम हो और पुतिन स्क्रीन पर बैठका सोच रहे होंगे अरे वह क्या नया रेकॉर्ड बना दिया हूँ तो उम्मीद करते हैं इस प्रकार की ये वर्ल्ड अफिर्स की ख़बरें इंट्रेस्टिंग वे में आपको पसंद आएंगे। नमस्कार उंचाहेंदा